C I E T N C E R T दोरा प्रस्तुत है प्रक्चा बारा के लिए हिंदी की दोनी पाठे पुस्तक आरो भाग दो पाठ साथ कवी सूरे कांत त्रिपाठी निराला प्रिष्ट संख्या 49 से 44 तक बादल राग प्रिष्ट संख्या 49 कवी परिचे सूरे कांत त्रिपाठी निराला जन्म सन 1899 महिशा दल बंगाल के मेदिनिपूर जिले में पारिवारिक गाउं गड़ा कोला उन्नाव उत्तर प्रदेश प्रमुख रचनाएं अनामिका परिमल गितिका बेला नय पत्ते अनिमा तुलसीदास कुकुर मुत्ता जो कविता संग्रह हैं चतुरी चमार प्रभावती बिल्ले सुर बकरीहा चोटी की पकड काले कारनामे जो गद्य हैं आठ खंडों में निराला रचनावली प्रकाशित समन्वे मत्वाला पत्रिका का संपादन कविता को नया स्वर देने वाले निराला छायावाद के ऐसे कवी हैं जो एक और कबीर की परंपरा से जुड़ते हैं तो दूसरी और समकालीन कवियों के प्रेरणा स्रोत भी हैं उनका यह विस्तृत कावे संसार अपने भीतर संघर्ष और जीवन, क्रांती और निर्मान, ओज और माधुर्य, आशा और निराशा के द्वंद्व को कुछ इस तरह समेटे हुए हैं कि वह किसी सीमा में बंद नहीं पाता। उनका यह निर्बंध और उद्दात कावे व्यक्तित्व, कविता और जीवन में फांक नहीं रखता। वे आपस में गुले मिले हैं। उल्लास शोक, राग विराग, उत्थान पतन, अंधकार प्रकाश का सजीव कोलाज है उनकी कविता। जब वे मुक्त छंद की बात करते हैं, तो केवल छंद, रूडियों आदी के बंधन को ही नहीं तोडते, बलकि कावे विशय और युग की सीमाओं को भी अतिक्रमित करते हैं। विशयों और भावों की तरहा भाशा की दृष्टी से भी निराला की कविता के कई रंग हैं। एक तरफ तच्सम सामासिक पदावली और ध्वन्यात्मक बिंबों से युक्त राम की शक्ति पूजा और कठन छंद साधना का प्रतिमान तुलसिदास है। तो दूसरी तरफ देशी टटके शब्दों का सोधापन लिए कुकरमुत्ता, रानी और कानी, महंगू महंगा रहा जैसी कविताएं हैं। धिक जीवन जो पाता ही आया विरोध कहने वाले निराला, उतकट आत्म शक्ती और अद्भुत जिजी विशा के कवी हैं। जो हार नहीं मानते और निराशा के क्षणों में शक्ती की मौलिक कल्पना कर शक्ती का साधन जुटाते हैं। पेश्ट संख्या 40, कविता परिचये। इसी लिए इस शक्ती साध्धिक कवी निराला को वर्शा रितु अधिक आक्रिष्ट करती हैं। क्योंकि बादल के भीतर स्रिजन और ध्वन्स की ताकत एक साथ समाहित है। बादल उन्हें प्रीय है क्योंकि स्वयम उनका व्यक्तित्व बादल के स्वभाव के करीब है। बादल किसान के लिए उल्लास एवं निर्मान का, तो मजदूर के संदर्भ में क्रांती एवं बदलाव का अग्रदूत है। बादल राग कविता अनामिका में छे खंडों में प्रकाशित है। यहां उसका छठा खंड लिया गया है। लगु मानव यानी आम आदमी के दुख से तरस्त कवी यहां बादल का अहवान क्रांती के रूप में कर रहा है। क्योंकि विपलव रव से छोटे ही हैं शोभा पाते। किसान मजदूर की आकांगशाएं बादल को नव निर्मान के राग के रूप में पुकार रही हैं। क्रांती हमेशा वंचितों का प्रतिन धित्व करती है। इस अर्थ में भी छोटे को देखा जा सकता है। अट्टालिका नहीं है रे में भी वंचितों की पक्षधरता की अनुगूंज स्पष्ट है। बादलों के अंग-अंग में बिजलियां सोई हैं। वज्रपात से उनके शरीर आहत भी हों तो भी हिम्मत नहीं हारते, बार-बार गिर कर उठते हैं। गगन-स्पर्शी, स्पर्धा-धीर ये बादल दरसल वीरों का एक प्रमत दल दिखाई देते हैं। चूंकि ये विपलव के बादल हैं, इसलिए गर्जन-तर्जन-अमोग हैं। गर्मी से तपी-जुलसी-धर्ती पर क्रांती के संदेश की तरहा बादल आए हैं। हर तरफ सब कुछ रूखा-सूखा और मुर्जाया सा है। अकाल की चिंता से व्याकुल किसान हाड मात्र ही रह गए हैं। जीर्न-शरीर, तरस्त-नयन-मुक। पूरी धर्ती का हर्दे दग्द है। ऐसे में बादल का प्रकट होना, प्रकृती में और जगत में कैसे परिवर्तन घटित कर रहा है। कविता इन बिम्बो के माध्यम से इसका अत्यंत सजल और व्यंजक संकेत करती है। धर्ती के भीतर सोय अंकुर, नव जीवन की आशा में सिर उंचा करके बादल की उपस्थिती दर्ज कर रहे हैं। क्रांती जो हर्याली लाएगी, उसके सबसे उत्फुल धारक, नए पौधे, छोटे बच्चे ही होंगे। समीर सागर के विराट बिम्ब से निराला की कविता शुरू होती है। यह इकलोता बिम्ब इतना विराट और व्यंजक है कि निराला का पूरा काव्यव्यक्तित्व इसमें उमरता गुमरता दिखाई देता है। इस तरह यह कविता लगु मानव की खुशहाली का राग बन गई है इसलिए बादल राग एक और जीवन निर्मान के नए राग का सूचक है तो दूसरी और उस भैरव संगीत का जो नव निर्मान का कारण बनता है प्रिष्ट संख्या 41 बादल राग तिरती है समीर सागर पर अस्तिर सुख पर दुख की चाया जग के दग दृदे पर निर्दे विपलव की प्लावित माया यह तेरी रणतरी भरी आकांक्षाओं से घन भेरी गरजन से सजग सुप्त अंकुर उर्मे प्रित्वी के आशाओं से नव जीवन की उचा कर सिर ताक रही है ए विपलव के बादल फिर फिर बार बार गरजन वर्षण है मूसरधार रदै थाम लेता संसार सुनसुन घोर वज्र हुंकार अशनी पाँच से शापित उन्नत शत शत वीर क्षत विक्षत हत अचल सरीर गगंस परशी स्परधाधीर हसते हैं छोटे पौधे लगुभार शस्य अपार हिल हिल खिल खिल हाथ हिलाते तुझे बुलाते विपलव रव से छोटे ही हैं शोभा पाते पिश्ट संख्या बयालीस अट्टालिका नहीं है रे आतंक भवन सदा पंक पर ही होता जल विपलव प्लावन शुद्र प्रफुल जलज से सदा छलकता नीर रोग शोक में भी हस्ता है शैशव का सुकुमार सरीर रुद्ध कोश है शुब्ध तोश अंगना अंग से लिप्टे भी आतंक अंक पर काप रही है धनी वज्र गरजन से इबादल तरस्त नयन मुख ढाप रही है जीरन तुझे बुलाते क्रिशक अधीर ए विपलव के जीर चूस लिया है उसका सार हाड मात्र ही है आधार ए जीवन के पारावार प्रिश्ट संख्या 43 अभ्यास कविता के साथ प्रश्ट एक अस्थिर सुख पर दुख की छाया पंक्ती में दुख की छाया किसे कहा गया है और क्यों प्रश्ट दो अशनी पात से शापित उन्नत शत शत वीर पंक्ती में किसकी ओर संकेत किया गया है प्रश्न तीन विपलव रव से छोटे ही हैं शोभा पाते पंक्ती में विपलव रव से क्या तात्पर है छोटे ही हैं शोभा पाते ऐसा क्यों कहा गया है प्रश्न चार, बादलों के आगमन से प्रकृती में होने वाले किन-किन परिवर्तनों को कविता रेखांकित करती है व्याख्या कीजिए प्रश्न एक, तिर्ती है समीर सागर पर, अस्थिर सुख पर दुख की छाया जग के दग्द हृदय पर, निर्दय विपलव की प्लावित माया प्रश्न दो, अट्टाली का नहीं है रे आतंक भवन, सदा पंक पर ही होता जल विपलव प्लावन कला की बात प्रश्न एक पूरी कविता में प्रकृती का मानवी करण किया गया है आपको प्रकृती का कौन सा मानवीय रूप पसंद आया और क्यों प्रश्न दो, कविता में रूपक अलंकार का प्रयोग कहां कहां हुआ है संबंधित वाक्यांश को छांट कर लिखिए प्रश्न तीन इस कविता में बादल के लिए ए विपलव के वीर ए जीवन के पारावार जैसे संबोधनों का इस्तिमाल किया गया है बादल राग कविता के 6-5 खंडों में भी कई संबोधनों का इस्तिमाल किया गया है जैसे अरे वर्ष के हर्ष, मेरे पागल बादल, ए निर्बंध, ए स्वच्छंद, ए उद्दाम, ए समराट, ए विपलव के प्लावन, ए अनन्त के चंचल शिशु सुकुमार इन सम्बोधनों की व्याख्या करें तथा बताएं कि बादल के लिए इन सम्बोधनों का क्या औचित्त्य है कालिदास ने मेग दूत कावे में मेगों को दूत के रूप में देखा, आप अपना कोई कालपनिक बिम्ब दीजिए प्रश्न पांच, कविता को प्रभावी बनाने के लिए कवी विशेशनों का सायास प्रयोग करता है जैसे अस्थिर सुक, सुक के साथ अस्थिर विशेशन के प्रयोग ने सुक के अर्थ में विशेश प्रभाव पैदा कर दिया है ऐसे अन्य विशेशनों को कविता से छाट कर लिखें तथा बताएं कि ऐसे शब्द पदों के प्रियोग से कविता के अर्थ में क्या विशेश प्रभाव पैदा हुआ है प्रिश्ट संक्या चावालीस शब्द छवी रुद्ध रुका हुआ क्शुब्ध यानि अशांत, क्रुद्ध, खिन, दुखी अंक यानि हृदय शीर्ण यानि क्षियन क्रिशक यानि किसान विपलव यानि क्रांती, बाढ दग्ध यानि तप्त, तपा हुआ रणतरी यानि युद्ध की नौका प्लावित यानि बहाद्या गया भेरी गर्जन यानि बड़ा धोल सुप्त यानि सोया हुआ अशनी पात यानि वज्रपात क्षत विक्षत यानि लहुलुहान बुरी तरह से घायल हत यानि घायल मारा हुआ शस्य यानि हरा इसी के साथ आरो भागदो का पाठ साथ यहां समाप्थ हुआ प्रस्टुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत